Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे फल के छिलके के बारे में बताने वाले हैं, जिसको जानकर आप हैरान हो जाएँगे। आप इस छिलकों को ज़रूर कचरा समझ के फेंक देते होंगे। तो चलिए हम आपको एक ऐसे फल के छिलके के बारे में बताने वाले हैं, जिसका यूज आप कई रोगों में कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे आयुर्वेदिक नर्सरी चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और दोस्तों ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको छिलके के बारे में, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जिस छिलके की हम बात कर रहे हैं वो है अनार का छिलका। आमतौर पर लोग अनार खाने के बाद उसके छिलके फेंक देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अनार के छिलके भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। आप इसका इस्तेमाल कई बीमारियों से लड़ने के लिए कर सकते तो दोस्तों, हम सभी लोग जानते हैं अनार हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इतना ही नहीं, इसके बीज और पत्तियाँ भी लाभदायक होती हैं। अनार खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन का लेवल बढ़ता है। आमतौर पर लोग अनार खाने के बाद उसके छिलके फेंक देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अनार के छिलके भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। आप इस, इसके इस्तेमाल से कई बीमारियों से लड़ने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा झुर्रियों में मुहासों और पिंपल्स से भी छुटकारा दिलाने में मदद करता है। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं इसके छिलके के फ़ायदे। तो दोस्तों, हृदय के लिए फ़ायदेमंद होता है। एक एसिडिटी के अनुसार अनार के छिलके में मेथनॉल अर्क में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। इससे आपको हृदय संबंधी परेशानियाँ नहीं होती हैं। मुंह की बदबू को दूर करता है। अनार के छिलके में पॉलीफेनोलिक फ्लेवोनाइड्स पाए जाते हैं, जिसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण होते हैं। इसकी वजह से मुंह में फैले कीटाणुओं को ख़त्म करने में मदद मिलती है। अगर आप मुंह के दुर्गंध की समस्या से परेशान हैं तो अनार के छिलकों का इस्तेमाल माउथ फ्रेशनर की तरह कर सकते हैं। इसके लिए आपको अनार के छिलकों को सुखाकर पेस्ट बना लें। सुबह एक एक चम्मच अनार के पाउडर को एक गिलास पानी में मिलाकर पिएं। तो दोस्तों, जिन महिलाओं को अनियमित पीरियड्स की समस्या रहती है, उन्हें इस समस्या में बहुत अधिक पेट दर्द रहता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए एक चम्मच अनार के छिलके के पाउडर को एक गिलास में मिला लें। इस मिश्रण को पीने से रक्त स्राव कम होगा और पेट दर्द से भी राहत मिलेगी। इसके अलावा आप अनार के छिलके का इस्तेमाल बवासीर, सर्दी, जुकाम और खांसी से राहत पाने के लिए कर सकते हैं।
झुर्रियों को कम करता है। आप अनार के छिलके का इस्तेमाल झुर्रियों और फाइन लाइंस कम करने के लिए कर सकते हैं। इसके लिए आपको गुलाब जल में अनार के छिलके का पाउडर अच्छे से मिलाना है। इस पेस्ट को सूखने तक चेहरे पर लगाए रखें। इसके बाद पानी से धो लें। सन टैन को दूर करता है। आप अनार के छिलकों का इस्तेमाल सनस्क्रीन के तौर पर कर सकती हैं। इसके लिए सूखे छिलकों को तेल के साथ मिक्स करके चेहरे पर लगाएँ। इस मिश्रण को लगाने से सन टैनिंग के राहत मिलती है। तो दोस्तों, ये थे अनार के छिलके के फ़ायदे के बारे में। आप इसके छिलकों को सुखवा कर पाउडर बना सकती हैं और इसका इस्तेमाल करिए। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों, लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.